फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज के अंतर्गत shakun_apshakun, good omen bad omen, good sign bad sign, शुभ या अशुभ। जी हाँ, कुल मिलाकर के वो संकेत जो आपको शुभता का प्रतीक देते हैं, जिसको मिलने से आपके काम पूरे हो जाते हैं, आपको सफलता मिलती है, वो शकुन है। और वो संकेत जो आपको असफलता दिला दें, काम में बाधा क्रिएट कर दें, आपके जीवन में परेशानी ले आएं, वो अपशकुन कहलाते हैं। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही खास विषय पर। जी हाँ, पूजा का नारियल। आपने कभी नारियल फोड़ा होगा मंदिर में या घर में आप लाए होंगे, तो पूजा का नारियल कभी खराब निकला है? बहुतों का निकलता है और कईयों का नहीं भी निकलता। मेरा तो कई बार खराब निकला है, है ना। क्या है ये, क्या संकेत है ये? तो पूजा के नारियल का खराब निकलना शुभ है या अशुभ? सीधी बात, आइए जानते हैं इस बारे में। देखिए, कभी-कभी पूजा के दौरान चढ़ाया गया नारियल खराब निकल जाता है जब आप उसको बधारते हैं तो कुछ, कभी तो उसमें फंगस लगी होती है, कभी वो अंदर बिल्कुल सूख जाता है, कभी उसके अंदर बच्चा एक और आ जाता है, है ना। कहते हैं ना नारियल का बच्चा। कई लोग उसे शकुन अपशकुन के दृष्टि से देखने लगते हैं और सही भी है। इस दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो शकुन और अपशकुन क्रिएट ना करे, सब चीज़ों में। ऐसे में अधिकांश लोग उसे फेंक देते हैं और उन्हें इस बात का डर रहता है कि कुछ अपशकुन हो गया, भगवान नाराज हो गए, है ना, कोई हादसा होने वाला है। ये सारी बातें दिमाग में बस चलती रहती हैं, चलती रहती हैं। इसलिए हम आपको आज बताने जा रहे हैं, इस भ्रम को दूर करने जा रहे हैं कि पूजा में चढ़ाया गया नारियल अगर ख़राब निकल जाए तो क्या ये शुभ है या अशुभ। सीधा जवाब देंगे और बिल्कुल सटीक जवाब देंगे। देखिए, नारियल को शनि का प्रतीक माना जाता है और शनि व्यक्ति के कर्म, धन, आजीविका पर अपना आधिपत्य रखते हैं। शास्त्रों में नारियल को श्रीफल कहा गया है। श्रीफल, अब कुछ लोग मुझे श्रीमान बुलाते हैं, महिलाओं को क्या बुलाया जाता है? श्रीमती जी। और कुमारी कन्याओं को सुश्री, है ना। और श्री का मतलब होता है इज्जत, मान सम्मान। और इज्जत किसकी होती है? जिसके पास पैसा होता है। कोई भिखारी अगर मांगता हुआ आपके पास जा रहे हो तो आप उसे क्या बोलोगे? श्रीमान ऐसा मत कीजिए। नहीं, आप उसे बोलोगे चल यहां से, है ना। इज्जत उसकी है जिसके पास में पैसा है या उसके पास में पावर है।
व्यक्ति की इज्जत उसके कर्मों पर, उसके कार्य पर, उसके धन पर है और उसके आजीविका के माध्यम पर है। शास्त्रों ने नारियल को जीविका कारक भी माना है। नारियल, नर का आयल, नारी का आयल, यानी कि खोपड़ा, और कई लोग इसे खोपरा भी बुलाते हैं, सुना होगा आपने, है ना, खोया, खोपरा। तो नर का आयल यानी पुरुष और स्त्री का सिर, यानी कि उसका मस्तक। और आप क्या कहते हो, यार तुमने तो मेरा सर झुका दिया, मेरी इज्जत ही उतार दी तुमने। हम्म? अगर बच्चा कोई गड़बड़ कर दे, शैतानी कर दे, तो क्या कहता है, बाप का सर झुक जाता है, है ना। ये जो सर है ना, ये हमारी इज्जत है, और ये जो सर हमेशा ईश्वर के सामने झुकता है और किसी के सामने नहीं। और आपने देखा होगा बच्चे अपने पापा को बोलते हैं कि पापा मैं आपका सर नहीं झुकने दूंगा, है ना, यानी कि आपकी इज्जत नहीं उतरने दूंगा। तो नारियल जो है वो हमारी इज्जत है, श्री है, श्री। और हर व्यक्ति का जो सर है उसकी मान और उसकी प्रतिष्ठा होती है। वो आपने देखा होगा पुराने ज़माने में पिक्चरों में भी दिखाते हैं कि एक आदमी अपनी पगड़ी उतार के दे देता है कि साहब मैं अपनी इज्जत आपको दे रहा हूँ। और आज भी कई लोग क्या करते हैं, भेंट करते हैं नारियल कि मैं आपको इज्जत दे रहा हूँ, ये आपके लिए नारियल है। नारियल को उसके तीन नेत्रों के कारण त्रिदेव, त्रिदेवी और त्रिलोक का प्रतीक भी माना जाता है। नारियल महादेव के तीन नेत्रों का भी प्रतीक है, अतः ये चंद्रमा, सूर्य, अग्नि का प्रतीक माना जाता है। ये तीनों ही नेत्र शिव के हैं, अर्थात ये मन, आत्मा और शरीर का प्रतीक है। मन चंद्रमा, आत्मा सूर्य और अग्नि यानी कि शरीर मंगल, अग्नि। पूजा के नारियल का खराब निकलना या उसका सूखा निकलना शुभ और अशुभ दोनों प्रभाव देता है। ये सिर्फ शुभ या अशुभ नहीं है, ये दोनों तरीके के प्रभाव देता है। देखिए, मंदिर में नारियल फोड़ते हुए उसका खराब निकलना शुभ संकेत है, जिसका अर्थ है आजीविका से संबंधित समस्याएं समाप्त होंगी। पूजा के नारियल का खराब निकलने का अर्थ है कारोबार और कार्यक्षेत्र से संबंधित समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। पूजा के नारियल के खराब निकलने का अर्थ है सामाजिक सम्मान में वृद्धि होगी। अगर नारियल ये खराब निकल जाए तो नौकरी में जल्द पदोन्नति के योग हैं। इसका एक और अर्थ है कि कारोबार में बड़ा फायदा होगा। पूजा के नारियल का खराब निकलना अगर आप शनिदेव पर चढ़ा रहे हैं तो ये समझ लीजिए खराब निकल गया तो शनि से संबंधित बाधा का जल्द अंत होगा। और अगर आप मंदिर में नारियल फोड़ रहे हैं और ये खराब निकल रहा है तो इसका एक और अर्थ है कि भाग्य में आ रही बाधाएं जल्दी समाप्त होंगी।
और अगर आप इसे अमावस्या के इधर उधर पूजा में इस्तेमाल कर रहे हैं और उस समय पे नारियल ख़राब निकल जाए तो ये समझ लीजिए पितृगण की कृपा से सारे काम सफल होंगे। लेकिन कुछ कामों में नारियल का फूटना विशेष समस्यावान भी है। अगर आप वैसे ही नारियल फोड़ रहे हैं और ये ख़राब निकल जाता है तो ये एक सूचक है कि आपके स्वास्थ्य में दिक्कत आ सकती है, कि आपकी मेंटालिटी ख़राब हो सकती है, आपको ज़्यादा गुस्सा आ सकता है। तो हर चीज़ के दोनों पहलू हैं, अच्छा भी है बुरा भी है, लेकिन ज़्यादातर अच्छा है। तो ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर आपसे कल फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।